नमस्ते बच्चों, आज हम शब्द विचार का, शब्द विचार को जो चार भागों में बांटा गया है, पहला भाग मैंने उत्पत्ति के आधार पे आपको समझा दिया था पहले वीडियो में। इस वीडियो में आज हम आपको दूसरा भाग रचना के आधार पे समझाऊंगे। हिंदी भाषा में सभी शब्दों को उनकी रचना के आधार पे तीन भागों में बांटा गया है। रूढ़, यौगिक, यौगरूढ़, ये पूछे जाते हैं इनसे प्रश्न। रूढ़, यौगिक, यौगरूढ़। ध्यान दीजिए, रूढ़ शब्द वे होते हैं जिनको तोड़ा नहीं जा सकता। जैसे अगर मैं आपको बोलूंगी आंख, घर, मकान, इन शब्दों को आप नहीं तोड़ सकते। यौगिक वो होते हैं जो दो शब्दों के मेल से बने होते हैं और दोनों के अलग अलग अर्थ निकलते हैं, लेकिन दोनों को मिला दो तो एक नया शब्द बनता है। यौग रूढ़ वो होते हैं जिनका किसी पर्टिकुलर के लिए ही प्रयोग किया जाता है, उसका प्रयोग हम दूसरे के लिए नहीं कर सकते। ठीक है, जैसे मान लीजिए अगर मैं आपको यहाँ पे उदाहरण दूं दशानंद। दशानंद का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? रावण के लिए। रावण के अलावा हम इसका प्रयोग किसी और के लिए नहीं कर सकते। पंकज शब्द का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? कमल के लिए। हम पंकज शब्द का प्रयोग किसी अन्य के लिए नहीं कर सकते। वे शब्द जिनका किसी पर्टिकुलर उसी के लिए प्रयोग किया जाता है, किसी अन्य के लिए नहीं, उन्हें यौग रूढ़ कहते हैं। ठीक है, अब आइए रूढ़ शब्द। जो शब्द किसी वस्तु या प्राणी के लिए प्रयोग होते हैं, होते होते निश्चित हो गए हैं, उन्हें शब्द रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे चंद्र, भ्राता, वृक्ष, पुष्प। यहाँ पे आप घर लिख सकते हो, आँख लिख सकते हो, मकान लिख सकते हो। बहुत ये सारे एग्जाम्पल जो हैं आपके रूढ़ हैं क्योंकि इनको तोड़ा नहीं जा सकता। अगर आप मकान को सपोज तोड़ते भी हो तो म प्लस कान, कान का अर्थ तो पता है ईयर हो गया, लेकिन म का कोई अर्थ नहीं होता, इसलिए ये रूढ़ शब्द है। यौगिक, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बने उन्हें यौगरूढ़ कहते हैं। जैसे देश प्लस, जैसे मान लो देशभक्त, ये दो शब्दों से बना है। कैसे? देश प्लस भक्त। देशभक्त मतलब आप समझ गए, इसका मतलब देशभक्त को कहा गया है। इसको अगर तोड़ा जाता है तो देश प्लस भक्त, दो अलग अर्थ निकल रहे हैं। देश मतलब देश, भक्त मतलब भक्त। पुस्तक प्लस आलय, पुस्तक मतलब किताब, आलय का अर्थ होता है घर। इन दोनों शब्दों को मिलाने से बना है पुस्तकालय। तो ध्यान दो बच्चों, पुस्तकालय का अर्थ होता है लाइब्रेरी। इनको दो शब्दों के मेल से बना है पुस्तक प्लस आलय। तो अगर मैंने इसको तोड़ा तो इन दोनों के अलग अर्थ निकलते हैं। पुस्तक मतलब किताब, आलय का अर्थ घर। लेकिन जब मैं इन दोनों शब्दों को जोड़ती हूँ तो एक नए शब्द बनते हैं पुस्तकालय। इसीलिए देखो पाठ प्लस शाला, पाठशाला मतलब स्कूल। रसोई प्लस घर, रसोई घर भी दो शब्दों के मेल से बना है, रसोई प्लस घर। रसोई घर का पूरा अर्थ होता है किचन। अगर इसको तोड़ा जाता है तो रसोई का अर्थ होता है किचन और घर का अर्थ होता है घर। तो ध्यान दो बच्चों, रूढ़ जो शब्द होते हैं उनको तोड़ा नहीं जा सकता। यौगिक दो या दो के अधिक शब्दों के मेल से बने हैं, लेकिन जिस मेल से जो शब्द बने उसका अर्थ तो निकलेगा ही और उसको तोड़ने पर उन दोनों के अलग-अलग अर्थ निकले। यौग रूढ़ किसी पर्टिकुलर के लिए जो प्रयोग किया जाता है उसको छोड़ के उस शब्द का प्रयोग किसी अन्य के लिए हम नहीं कर सकते। जैसे देखिए, यौग रूढ़ पे हम आते हैं। जिन शब्दों में रूढ़ तथा यौगिक दोनों प्रकार के शब्दों की विशेषता हो, अर्थात जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बने हों पर किसी अन्य अर्थ की ओर संकेत करते हैं, उन्हें यौगरूढ़ शब्द कहते हैं। उदाहरण कलम, कलम और पंकज, ये हम पंकज अर्थात कलम, कर, सॉरी हाँ कमल, कलम नहीं सॉरी कमल, इसका प्रयोग हम पंकज का प्रयोग सिर्फ कमल के लिए कर सकते हैं, किसी अन्य के लिए नहीं। हिम प्लस आलय, हिमालय, हिमालय का प्रयोग हम सिर्फ पर्वत विशेष के लिए कर सकते हैं, किसी अन्य के लिए नहीं। और उदाहरण है पीताम्बर, जलज, दशानन, ये सारे आपके योग रूढ़ हैं। ठीक है, फिर से ध्यान दीजिए, रूढ़ हुए जो शब्द जो तोड़ा नहीं जा सकता, जैसे वृक्ष हो गया, घर हो गया, मकान हो गया, भ्राता हो गया, चंद्र हो गया, आंख हो गया, हाथ हो गया, पैर हो गया, ये सारे शब्द रूढ़ हैं। यौगिक दो या दो के अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं। अब यहाँ पे आपके कंफ्यूजन होंगे कि मिस यहाँ पे भी दो या दो के अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं, यहाँ पर भी दो या दो के अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं, पर इन शब्दों का, पर इन शब्दों को तोड़कर अलग-अलग अर्थ निकलते हैं, लेकिन इन शब्दों को तोड़ोगे तो किसी पर्टिकुलर के लिए ही प्रयोग किया जाएगा। क्लियर? अगला भाग है आपका प्रयोग के आधार पे। प्रयोग के आधार पे आपको दो भागों में बांटा गया है, विकारी और अविकारी। इसे हम अगले वीडियो में पढ़ते हैं।